सो हलो बरीबुन तोड़े विल डिस्कस वन मोर टॉपिक हाउ टू राइट सिनॉप्सिस बेस्किली आज का जो सेशन है यह टोटली डेडिकेटेड है जो हमारा रिसर्च का प्रोसिस्च अला था कि मैंने भी लास्ट वाला जो वीडियो बनाया था हाउ टू सेलेक्ट आर्ट सूज रिसर्च टॉपिक और में सेट पीजडी तो वह वाला वीडियो जो है आई होप आ देडिकेटेड है How To Write a Synopsis. Synopsis आलसो कॉंड एस रिसर्च प्रोपोजल तो सिनॉप्सिस को ही हम लोग रिसर्च प्रोपोजल बोलते हैं तो हम आज वाले सेशन में Synopsis या Research Proposals कैसे लिखे और MSC और PhD के लिए इस Topic पर डिसकस करेंगे इसका Basically Importance क्या है Structure क्या है Format क्या है Actual जो Word है वो कितने होने चाहिए इसको मैं डिसकस करूँगा और आपने जो Topic सेलेक्ट किया है उसको क्या क्या चीज़े आपको उसमें में स्ट्रॉक्षर कैसे बनाना तो इस वीडियो को मैं स्टार्ट करने से पहले पर अपना इंट्रोड़क्षन देना चाहूंगा दिस इस विशाल यादो और करेंटली आए पीएजडी स्कॉलर डिपार्टमेंट आप एक्टेंशन एजूगेशन कुमारगन जैय अध्या आई होप थोड़ा बहुत आप ब्रीप मेरे चैनल के बारे में चैनल से मेरे बारे में जानते होंगे लेकिन थोड़ा आज का सेशन है काफी जो भी फ्रेसर स्टूडेंट है चाहे वो पीजी में अडमिसल नहीं है चाहे पीडी में अडमिसल नहीं है चाहे वो कॉलेज के हो चाहे इनवस्टी को हो सबको डेडिकेट जो मेरे वीडियो रहतने है मोसली सबको डेडिकेट रहता है चाहे वो कॉलेज का स्टूडेंट हो चाहे वो इन्वेस्टी का student तो start करते जैसे क्या पहले है हमारा क्या होता importance बिसलिए synopsis और research proposal का importance क्या है तो देखी जो synopsis और research proposal का importance यह है कि कहीं भी अपना आप master कर रहे हैं या PhD कर रहे हैं तो partial fulfillment के लिए या degree आपको करने के लिए partial fulfillment के लिए आपको research करना होता है अपने master में मैं agriculture student की बात कर रहा हूँ other discipline को भी करना होता बट उनको मैं यहाँ नहीं discuss करूँगा तो agriculture में अगर आप है किसी पर discipline में हैं तो partial fulfillment आप अपने thesis पे देखेंगे सब submit करेंगे partial fulfillment for MSc partial fulfillment for PhD तो उसको fulfill करने के लिए आपको research करना होता है और एक आपको topic select करना होता है topic already आपने select किया मैंने आपको कली बताया था और उस topic पे आप क्योंकि आपका master 2 year का program है या आपका पे दी 3 year का program है synopsis our research proposal basically आपको research work को या आप जो throw out अपने 2 year के program में या 3 year के program में जो आप काम करेंगे उसका summarize होता है thesis का summarize form होता है वो आपका synopsis होता है तो आप एक idea देते हैं अपने guide को अपने department को अपने university को कि आप इस topic पे अपने 2 year के program में 3 year के program में इतना work करेंगे research का वो था आपका synopsis इसका basically यही importance है अब हम लोग देखेंगे कि structure और format इसका क्या है तो देखिए जो structure है वो mostly हर discipline का हर subject का same है बट जो format है वो हर university का हर department का अलग है मतलब mostly universities का vary होता है format कि कि format में रखना है क्या font size होनी चाहिए क्या spacing होनी चाहिए तो वो format अलग है कैसे आपको review लिखना हर देखा का अलग होता है बट जो structure होता है बिसकलिक क्या content आपको follow करेंगे वो mostly same होता है तो यह भी आपको clear होगा अगर हम लोग देखें जो एक summarize proposal जो हमारा होना चाहिए या summarize synopsis जो होनी चाहिए वो लगबग कितने page की होनी चाहिए या कितने words की होनी चाहिए तो जो आपकी summarize proposal है या synopsis है वो अगर देखा जाए एक जो best या appropriate माना जाता है वो 1,000 to 4,000 मतलब minimum 1,000 आप word रखो maximum आप 4,000 word रखो क्योंकि आप summarize आपको देना अपना research को यह नहीं कि आप 20 page का synopsis बना के दे दिए 25 page का कोई मतलब नहीं आपको maximum 14-15 page में अपने जो research के proposal को है वो complete कर देना summarize कर देना आप यह नहीं कब review बढ़ा रहे हैं page बढ़ाने के लिए नहीं आपको 2-3 review एक objective का आप डाल देंगे तो these are sufficient for your synopsis तो I hope आपको यह भी clear हुआ होगा अब हम लोग देखते हैं कि हमारे contents क्या होते हैं हमारे synopsis में तो content content जो होते उसमें पहला आपका क्या होता है introduction होता है पहला आपका title होता है जो आपने title लिया या जो topic लिया है दूसरा आपका introduction होता है थर्ड आपका review literature होता है fourth आपके objective उसमें आप लेते हो objective होते हैं next फिर research आपका hypothesis जो लगाते हो या statical जो measure लगाते हो वो होता है next आपका methodology होती है research methodology लगाते हो वो होता है last में आपके references are literature cited होते है वो आपको बोलते है literature topic overview of your जो आपने term लिया है या research topic लिया उसका overview देते हैं आपने introduction में आपके mind में introduction लिखते हैं समय यह होना चाहिए कि why I choose this topic आपने इस topic क्यों select किया तो उसी की basis पे आप अपना aim भी डालेंगे आप अपना topic select क्यों क्यों किया aim भी डालेंगे उसी introduction में और overview देंगे जैसे आप आपने कोई भी student है extension का student है मालेजिए आपने किसी crop का knowledge adoption या perception देख रहे हो आप rice का देख रहे हो तो rice का आपको totally scientific name से लेके origin से लेके maximum production minimum production area से लेके आपको इंडिया से start world से start करना पहले आप world को उसको identify करेंगे overview डालेंगे फिर आप इंडिया प्याएंगे फिर state प्याएं कि आप उसको डालेंगे उसका ऐसे introduction आप त्यार करेंगे किसी भी extension मेने दूसरे में भी आपने कोई topic लिया है तो आप भी same लिखेंगे introduction तो सबका same रहता है प्लस अब introduction में आप क्या डाल सकते हैं introduction में जैसे कि आप basically statement of problem भी डाल सकते हैं importance of the study डाल सकते हैं उसी में आपको डालना है आपने topic क्यों सब्सक्राइब किया है यह आपको उसमें डालना है aim के आपके research का वो आप introduction में डालते हैं दो दो तिन तिन पॉइंट में तो यह basically introduction है और introduction आपको कहां से लिखना है यह भी होता है माइंड में तो introduction जो आपको वो आपके different research paper आपके discipline के हैं वहां से आपको लिखना है यह आप कहीं book से भी लिख रहे हैं तो उसको आप डालेंगे reference में literature site में review literature में तो यह introduction ऐसे आपको लिखा जाता है I hope आपको introduction clear होगा आप फॉर्मेट अपने university का देखेगे और आपको idea लग जाए introduction में यह चीज़ overview आप देते हैं जिस topic का world से start करते हैं लास्ट अपने जहां आपका location of the study वहां तक लेके जाते हैं उसका scientific norm क्या है कितना क्या आप contribute कर रहा है national income में होगा रहा है यह सवाब डालते है next आपका आता है review of literature second review of literature basically जो होता है वो होता है आपका previous में past और present में ज यो उस topics related जो research हो चुके हैं जिनकी सहायता से आप अपना research आगे बढ़ाओगे जिनके help से उनके research को थोड़ा सा देखके वो आपका literature cited होता है तो literature cited review of literature क्या होता है जो past में present में जो आपका topics related research हो चुके होते हैं उससे जो आप उनसे जो आप सीखते हो या उनसे जो देख क research करते हो वो आपका review of literature होता है इसलिए लिखा जाता है जैसे आप किसी research paper पढ़ोगे उसमें से आपने introduction लिखा तो उसका लिखोगे जैसे मेरा paper published है भी extension में इस इंडियन जैनरल में पब्लिश है तो यादो एटाल मतलब यादो एटाल फस्ट मेरा था एटाल यतने भी आतर उनकाब नाम करे लिख दूगे topic का नाम लिखोगे paper का नाम रहेगा फिर जैनरल का नाम आप लिखोगे कि जैनरल में है प्लस उसका issue number क्या है वो आप पेज नंबर क्योंसा यह इतना लिखा जाता है आपको review of literature लिखने में ठीक है उसके बाद आपके objectives आते है objective ही आपके research का सबसे main होता है क्योंकि आप उन्हीं पर work करते हो objective की basis पर आपके variable बनते हैं तो objective जो है वो आप with the help of your guide आपके advisor जो उनके help से अपने senior के help से याप प्रीबियस research को उन्होंने क्या objective को लिया है तो वो objective आपने area में ले सकते हो तो objective होते हैं जैसे आप extension में देखेंगे तो एक demographic profile एक प्रॉफाइल आप पहला objective होता है सबका अगर आप knowledge देख रहे हो तो knowledge दूसरा objective हो जाता है आप attitude देख रहे हैं adoption देख रहे हैं तो यह हो objective से ही आपका आगे चलके variable independent और dependent निधायद करते हैं तो यह चीज़े हैं next आपका क्या आता है hypothesis hypothesis basically क्या होता है कि conceptual relationship होता है तो hypothesis आप बनाते है hypothesis ही अगर देखा जाए कौन सा method जैसे हमारे में exposed facto में यह आप यूज़ करते हैं तो यह hypothesis उबाला research का conceptual relationship है different जो variable उनकी बीच का उनको कैसे आप measure करोगे यह आप दिखाते हो next आप का methodology research methodology research methodology में आप sample plan बनाते हो sample plan मतलब आप कितने audience को target कि हो कितने farmer को target कि कितना आपका sample size है 120, 100, 150, 200 उसमें आप जो steady start कर से हैं उसमें आप विदाहिल पप low chart से भी explain करते हो कि आपका state कौन सा है आपका district कौन सा इनको आप कैसे select की हो यह भी दिखाते हो परपजली select की हो कि randomly select की हो प्लस इसी में आप यह भी दिखाते हो कि location of the study आपकी character methodology में selection of आपका district कौन सा था वही ब्लॉक आपने कौन साथ किया आगधर वाले जाएंगे तो आपने field कौन साथ किया selection of the location of the study आप agronome किसी भी सब्यक्ट में हो तो आपका MES फाम होता है पिर extension वाले जाएं block और village respondent तो आपका crop होती है variable हमारे extension नमनों पढ़ते हैं आप लोग treatment देख चक करते हो तो यही difference बस इतना है यह methodology होती है statical analysis जो होता है वो आपका hypothesis में यह आता है और last में आप reference डाल देते हो जिसको literature cited डू बोलते हैं यह क्या होता है कि हर के जितने भी आपने matter लेके सबके review लेते हैं जहां थोड़ा भी matter उठा है उसका डाल देते है reference में अब आप PG first year या PhD first year की student होंगे PG first year के ठीक है आपको नहीं idea हो लेकिन second year PhD या PhD first year की होंगे तो आपको idea होगा review of literature और reference कैसे लिखा जाता है अगर इतना idea नहीं आप PhD first year में तो यह चीज़े आपको सीखनी चाहिए MSC first year का student है जो आप एक दो thesis पढ़ो एक दो सुनामसिस पढ़ो आप देखो कैसे review लिखा गया है reference कैसे लिखा गया कहां पे comma लगाया गया कहां पे italic word किया गया तो यह चीज़े आपको तब idea आएगी research इतना easy नहीं होता है मैं आपको एक चीज़ और clear करना चाहूँगा कि दो discipline होती है हमारे agriculture में बैसके लिए एक research होता है एक teaching होता है दो की पोस्टे आती है teaching is a art teaching आप easily कर ले जाओगा आपको topic नहीं भी पता है तो आप चीज़ों को correlate करके आप बता ले जाओगे teaching को को आप easily कर सकते हो बड़ जो research है रिजली इस research में आप किसी को ऐसे आप घुमा के नहीं बता सकते हो जो आपको देना है तो देना निकाल के यहां तो आप student को थोड़ा सा एक दो दिन करनवे करके आप पढ़ा लेंगे समय निकल जाएगा लेकिन वहां पर quick अगर आपक का वहीं आप खड़े रह जाओगे यह चीज़ आपको सीखना पड़ेगा यह चीज़ आपको जरूर सीखिए तो आई होप आपको जुदने भी doubt रहे होंगे how to write a synopsis, art, research, proposal वो आपको clear हो जाओँगे क्या इसमें एक का structure होता है, क्या इसका format होता है, क्या इसका content होता है, क्या इसका summarize जो प्रोपोजल का एक exact जो word होता है, appropriate word होते हैं या page होते हैं वो मैंने discuss किया why I, जैसे आप क्या-क्या introduction में क्या डालेंगे overview, यह चीज़ें मैंने clear किया है, इस वीडियो को अपने friend तक, junior तक, जरूर सेर करिएगा, अगर हो सोगे तो channel को like, share, subscribe, जरूर करिएगा, कुछ doubt होगा तो comment सक्षर मौक में write down करिएगा, thank you for listening